ओके हेलो एवरीवन सो ये क्वेश्चन है आपके पास Oliveboard का RRB PO mains 2021 के सेट नंबर सेवन का। ठीक है question number question number five है Reasoning का। सो uh, इसको करना किस तरीके से मैं आपको थोड़ा सा uh, इसके बारे में डिटेल बता देता हूँ कि ये पज़ल है क्या। ठीक है आप क्वेश्चन अगर वहाँ पर जाकर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बाकी मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूँगा कि इसको करना किस तरीके से। तो उसने ये बोला है वहाँ पर कि कुछ लोग हैं, कुछ ऑथर्स हैं जो कि एक रेक्टेंगुलर टेबल पर बैठे हुए हैं। चार कॉर्नर्स पर हैं और चार आपके पास साइड के मिड में बैठे हुए हैं। ठीक है, और सबके सब कहाँ देख रहे हैं? सेंटर की तरफ़ देख रहे हैं। राइट, उसने ये बोला है। टोटल आपके पास नंबर ऑफ़ पर्सन है सेवन तो मतलब इनमें से एक सीट क्या है वो वैकेंट है। उसने हमें ये चीज़ बता दी है। ठीक है, और फिर आ, फिर कंडीशंस दी और एट the end जाकर उसने second last second last line में उसने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोली है क्या कि आपके पास नंबर ऑफ़ पर्सन जो कि कॉर्नर्स पर बैठे हुए हैं वो लेस हैं किससे, जो नंबर ऑफ़ पर्सन साइड्स पर बैठे हुए हैं। इसका सिंपल मतलब यही हुआ ना कि आपके पास कॉर्नर्स में से, कॉर्नर्स में चार हैं और आपके पास साइड्स में भी चार हैं, तो इसका मतलब कॉर्नर्स में से एक सीट आपके पास क्या है वैकेंट है, इतना में क्लियर हो गया। ठीक है, और उसने क्या बोला कि ये जो नंबर ऑफ़ पर्सन है वो उस मीटिंग में आते हैं एक एक करके और कोई भी सेम टाइम पर नहीं आता। तो इसका मतलब आपके पास सात क्या हैं वो टाइम्स भी हैं कि कौन पर्सन आया, ठीक है, और यहाँ पर उसने बताया कि कौन लास्ट में आया और कौन पहले आया, इस तरीके से इंफॉर्मेशन दी हुई है। ठीक है, आप अब एक बार जाकर उस पजल को देख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा मैं यहाँ पर क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो इसको करना किस तरीके से वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर ये सात पॉइंट्स मैंने जब पजल को सॉल्व करे तो इसके थ्रू मैंने इसको सॉल्व करा है। ठीक है, कैसे करना है समझाता हूँ। देखिए, सबसे पहले एक आपके पास पॉइंट दिया हुआ है, उसने बोला है कि नंबर ऑफ ऑथर्स जो कि ए से पहले प्रेजेंट थे वो इक्वल टू किसके हैं, वो क्यूब के बराबर, नम क्यूब के बराबर है। अब देखो एक चीज़ को समझो, आपके पास टोटल नंबर ऑफ पर्सन ही सात हैं, मतलब ये one two three four five six seven, ये पर्सन मान लेते हैं लास्ट में आता है सबसे, और ये पर्सन मान लेते हैं फर्स्ट आता है सबसे। ठीक है, तो उसने क्या बोला है कि ए से पहले वहाँ पर जो लोग हैं नंबर ऑफ पर्सन है वो क्यूब के बराबर है एक किसी। अब सात हैं आपके पास, क्यूब अगर मैं देखूँ तो वन का वन होता है, टू का एट होता है। अब यहाँ पर एट तो हो ही नहीं पाएगा, इसका मतलब क्या ऑब्वियसली ए आपके पास यहाँ पर होगा, इससे पहले सिर्फ एक पर्सन है।
ठीक है, तो ये हमें पता चल गया। और उसने क्या बोला है कि ए की जो पोजीशन है, जो सीट नंबर है, वो इक्वल टू है किसके, जो उसकी पोजीशन है जब वो पहुँचता है। मतलब यहाँ से अगर हम देखें, ये फर्स्ट है, ये सेकंड पर्सन है, ये थर्ड पर्सन है जो कि पहुँच रहा है, ये फोर्थ पर्सन है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स्थ है, ये सेवेंथ है। तो उसने क्या बोला कि जैसे कि यहाँ पर इसकी सेकंड पोजीशन है ना, तो ए का जो सीट नंबर है वो भी क्या होगा, सेकंड होगा। ये हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और उसने बोला है कि ए और एफ के बीच में दो लोग बैठे हुए हैं और एफ का जो सीट नंबर है वो इवन है, ठीक है। तो इसको मैं अगर करता हूँ तो देखिए आपके पास दो हम पोजीशंस लेकर चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो या तो ये वैकेंट हो सकता है या फिर ये वैकेंट हो सकता है, राइट। अगर मैं इसको लूँगा तो वो इसका जस्ट मिरर इमेज है, तो इसको लेने की ज़रूरत नहीं है। सिमिलरली इसको अगर मैं लूँगा तो वो इस वाली कंडीशन का जस्ट मिरर इमेज हो जाएगी, तो उसको लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये आपके पास क्या दो वैकेंट है और वैकेंट से वो अगर नंबरिंग स्टार्ट कर रहा है तो यहाँ पर ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फाइव, सिक्स एंड सेवन, ये एट हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ से one, two, three, four, five, six and seven and eight, ठीक है। ये हमने नंबरिंग कर ली। तो इसके हिसाब से ए आपके पास यहाँ पर होगा, इसके हिसाब से ए आपके पास यहाँ पर होगा। अब ए और एफ के बीच में दो लोग हैं और एफ इवन पर है, तो देखो ए अगर यहाँ पर है तो इसके लेफ्ट साइड में अगर मैं देखूँ आपके पास यहाँ पर तो एफ आ नहीं सकता है, तो सिमिलरली राइट साइड में ये एक वैकेंट है ना, तो इसका मतलब एफ आपके पास यहाँ पर हो जाएगा। सिमिलरली इस वाली कंडीशन में भी एफ आपके पास यहाँ पर हो जाएगा। इनके बीच में सिर्फ दो पर्सन है, ठीक है, अगर मैं राइट से देखूँ तो, है ना। और उसके बाद उसने क्या बोला था कि एफ के इमीडिएट लेफ्ट में वो पर्सन है जो कि फर्स्ट रीच करा है, मतलब क्या होगा कि ये एफ के इमीडिएट लेफ्ट में मतलब सेवेंथ पर फर्स्ट वाला आएगा, ठीक है, और इसके इमीडिएट साथ में आ, सामने कौन है, जी है, मतलब ये आपके पास जी हो जाएगा। सिमिलरली इसमें भी देख लीजिए, ये आपके पास जी हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा गंदा लग रहा है, कर रहा हूँ इस तरीके से, बट खुद से करोगे तो समझ में आ जाएगा, है ना। मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। जी हमने पुट करा लिया। फिर फिफ्थ पॉइंट था कि जी और बी साथ में है, तो बी आपके पास यहाँ पर हो जाएगा, सिमिलरली बी आपके पास यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद उसने बोला था कि डी के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, वो पर्सन है जो कि लास्ट में रीच करता है, है ना। और डी की भी जो पोजीशन यहाँ पर है वही पोजीशन उसकी सीट पे भी है। तो इसका मतलब क्या होगा, अगर मैं डी की बात करूँ, डी आपके पास देखो, डी के इमीडिएट लेफ्ट में वो पर्सन जो कि लास्ट में आता है, इसका मतलब डी एट्थ पर तो आ नहीं पाएगा, है ना। डी आपके पास या तो सेवेंथ पर हो सकता है या फिर फिफ्थ पर हो सकता है। अगर मैं डी को सेवेंथ पर पुट करा देता हूँ, अगर मैं यहाँ पर डी को पुट करा दूँगा तो यही लास्ट भी हो जाएगा, लेकिन वो चीज़ तो है नहीं ना, because D के लेफ्ट में लास्ट पर्सन है। इसका मतलब ऑब्वियसली डी आपके पास फिफ्थ पर होगा, यहाँ पर भी फिफ्थ पर होगा। ठीक है, ये समझ में आ गया, इतना I hope clear हो गया होगा। तो यहाँ से हम डी को यहाँ पर पुट कर सकते हैं। और अगर मैं जी की बात करूँ तो उसने क्या बोला था कि जी का जो सीट नंबर है वो एक लेस है किससे, जब वो वहाँ पर पहुँचता है। इसका मतलब जी यहाँ पर होगा। ठीक है, और इसके हिसाब से डी के इमीडिएट लेफ्ट में एफ है तो एफ लास्ट में होगा, राइट। और अब अगर मैं बात करूँ तो उसने एक कंडीशन हमें दी थी कि ई और एफ के बीच में पाँच से कम लोग हैं। अगर हम क्लॉकवाइज देखें, एंटी क्लॉकवाइज देखें, दोनों चीज़ों में, तो अगर एफ आपके पास यहाँ पर है, अच्छा एक और पॉइंट उसने बोला जिससे ये कंडीशन आपके पास गलत हो जाएगी। उसने बोला था कि वो पर्सन जो कि लास्ट में आया है वो कहाँ पर नहीं बैठा है, वो आपके पास जो स्मॉलर साइड है उसके मिड में नहीं बैठा है। इसका मतलब यहाँ पर एफ नहीं हो सकता। उसमें एक कंडीशन है, ध्यान दीजिएगा, उसमें एक कंडीशन है कि वो पर्सन जो कि लास्ट में पहुँचता है मीटिंग में वो स्मॉलर साइड के मिड में नहीं बैठा, इसलिए ये कंडीशन आपके पास रॉन्ग हो जाएगी। ठीक है, समझ में आया? यहाँ पर अगर हम देखें एफ आपके पास यहाँ पर है, राइट। तो इसके बाद उसने बोला था अगर मैं ई को पुट करना चाहता हूँ तो ई आपके पास देखिए यहाँ पर नहीं आ पाएगा, because अगर मैं ई को यहाँ पर पुट कर देता हूँ तो, और अगर मैं ई के लेफ्ट साइड से देखता हूँ तो आपके पास number of person one two three four five, five हो जाएँगे, है ना, जो कि पॉसिबल नहीं है, इसलिए ई आपके पास यहाँ पर आएगा और सी आपके पास यहाँ पर आएगा। समझ में आया, क्लियर हुआ? एफ के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, फर्स्ट है, तो सी आपके पास यहाँ पर हो जाएगा। और उसने एक कंडीशन दी थी कि बी बाद में पहुँचेगा इससे, ई से, इसका मतलब ई आपके पास यहाँ पर हो जाएगा, बी आपके पास यहाँ पर हो जाएगा। तो इसको सॉल्व इस तरीके से करना है। अब आप एक बार Oliveboard में जाकर उस क्वेश्चन को देख लीजिए तो आपको क्लियर हो जाएगा कि करना कैसे है, राइट। I hope समझ में आ गया होगा आपको। Thank you so much.